नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरें। मैनपुरी पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। मैनपुरी पुलिस ने फर्जी आईएएस अधिकारी को गिरफ्तार किया है। ये फर्जी आईएएस पूर्व प्रमुख सचिव राजस्व सुरेश चंद्रा बनकर अधिकारियों पर दबाव बनाने का काम करता था। ये फर्जी आईएएस 40 से 50 अधिकारियों और पुलिस के अधिकारियों को हड़काने का काम कर चुका है। इस जालसाज ने मैनपुरी के भोगांव तहसीलदार को भी फोन करके हड़काने का काम किया था। ये फर्जी आईएएस अधिकारी सूरज पटेल पुत्र रामफुल जनपद लखीमपुर का मूल निवासी है। लखनऊ में कांग्रेस कमेटी के द्वारा प्रेस वार्ता की गई, जहां प्रमोद तिवारी ने राम मंदिर से जुड़ी कुछ बातें बताई। उन्होंने ये भी कहा कि नृत्य गोपाल दास और राम मंदिर आंदोलन को अलग नहीं किया जा सकता है। और क्या कुछ कहना है उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आइए जानते हैं।
का आरोप लगाया है। और ये नृत्य गोपाल दास जी ने कहा है कि ट्रस्ट के अंदर ट्रस्ट की कार्यप्रणाली पर मनमाने अपारदर्शिता का आरोप लगाया है। और ये नृत्य गोपाल दास जी कोई रिलीजियस हेड नहीं, रिलीजियस हेड तो अपने मानने वालों के लिए है, लेकिन ऑफिशियली वो राम मंदिर निर्माण ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं। उनका बयान है कि ट्रस्ट की कार्य प्रणाली पर मनमानेपन, अपारदर्शिता यानी ट्रांसपेरेंसी नहीं। उन्होंने यहां तक दुख व्यक्त किया है कि ट्रस्ट के
कानपुर के किदवई नगर विधानसभा से बीजेपी विधायक महेश त्रिवेदी ने भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचार करने का अनोखा ज्ञान दिया है। विधायक महेश त्रिवेदी ने कार्यक्रम के दौरान मंच से भ्रष्टाचार की शिक्षा दी। आप खुद सुनिए बीजेपी विधायक का क्या कुछ कहना है।
थोड़ा बहुत तो नमक दाल का सिस्टम तो सभी का रहता है, लेकिन ये नहीं है कि दाल ही पूरी हम पी जाएं। इसलिए कोई आत्मा रोए ना, व्यवस्था भी चलती रहे और व्यवस्था के पक्ष में हम लोग काम करते रहें। और ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के लोग, बहुत लोग इसके पहले 15 साल यहाँ पर काम।
आगरा से पुलिस की गुंडई सामने आ रही है, जहां आगरा के थाना सदर क्षेत्र के चौकी इंचार्ज अमन गंगवार और सिपाही अशोक ने सभ्य परिवार पर जुआ कराने का आरोप लगाया है। बता दें कि पुलिस किसी को थर्ड डिग्री टॉर्चर करते हैं तो किसी पर झूठे आरोप में फंसाने की धमकी देते हैं। अगर पुलिस की गुंडागर्दी ऐसी ही चलती रही तो फिर लोग आखिर किस पर भरोसा करेंगे।
ताजनगरी आगरा में अखिल भारतीय हिंदू महासभा ने आगरा विकास प्राधिकरण के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। अखिल भारतीय हिंदू महासभा के पदाधिकारियों ने आगरा विकास प्राधिकरण के कार्यालय पर पहुंचकर जमकर प्रदर्शन किया। आगरा विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। बता दें कि पूरा मामला आगरा के थाना सिकंदरा के दहतोरा में बने 70 साल पुराने मंदिर का है, जिसको आगरा विकास प्राधिकरण द्वारा अतिक्रमण का हवाला देते हुए तोड़ दिया गया था। वहीं मंदिर को आगरा विकास प्राधिकरण द्वारा तोड़ने जाने की सूचना मिलते ही अखिल भारतीय हिंदू महासभा के पदाधिकारियों ने विकास प्राधिकरण कार्यालय पर पहुंचकर जमकर नारेबाजी की।
संबंध यह है, जिस तरह से अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण योगी जी करा रहे हैं, वहीं यहाँ आगरा प्रशासन योगी जी की सरकार को बदनाम करने के लिए देहतौरा में 70 वर्षों से प्राचीन हनुमान मंदिर और अन्य देवी देवताओं का मंदिर तोड़ने का कृत्य ACM Garma Singh और ADA के निगरानी में किया गया है, जिसका हिंदू महासभा घोर विरोध करता है। इन बजरंगियों को जगाने का कार्य ADA ने कर दिया, लेकिन सुलाने का कार्य हिंदू महासभा करेगा। जब तक अगर 72 घंटे के अंदर मंदिर का निर्माण नहीं होता है तो हिंदू महासभा स्वयं उस मंदिर का निर्माण कराएगा और जो अवैध मजार हैं जिन्हें तोड़ने की हिमायत गर्मा सिंह जैसे भ्रष्ट अधिकारी नहीं कर पाते हैं, उसे तोड़ने का कार्य हिंदू महासभा का कार्य और ये बजरंगी करेगा, क्योंकि बजरंगियों को राम सेतु का निर्माण करना भी आता है, अयोध्या में राम मंदिर निर्माण करना भी आता है और बाबरी मस्जिद का विध्वंस करना भी आता है, तो इन्हें मजार तोड़ने का बहुत अच्छा अनुभव है। और ये।
यूपी के औरैया जनपद में बीते 14 जून को सब्जी विक्रेता की निर्मम हत्या करने के मामले में पुलिस ने सफलता मिली है। पुलिस हत्या का खुलासा कर दिया है। सब्जी विक्रेता की हत्या किसी और ने नहीं बल्कि उसकी पत्नी ने ही की थी। आरोपी पत्नी ने अपने प्रेमी और उसके साथी के साथ मिलकर पति की निर्मम हत्या को अंजाम दिया था। बता दें कि औरैया जनपद के अयाना थाना क्षेत्र में 14 जून को सब्जी विक्रेता का शव सड़क किनारे लावारिस हालत में मिला था, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी थी। जांच में पत्नी समेत 2 लोग हत्या में शामिल पाए गए। पुलिस ने हत्या में शामिल हथियार भी बरामद कर लिया है।
थाना अयाना क्षेत्र में दिनांक 14 तारीख को एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था। इसमें एक व्यक्ति जिनका नाम सुखपाल था, जो कि सब्जी के विक्रेता थे, इनकी हत्या करा हुआ शव बरामद हुआ था। इस मामले में जो हमारी थाना अयाना की टीम है, सीओ अजीतमल के निर्देशन में उनको टास्क पे लगाया गया था कि घटना का शीघ्र अनावरण किया जाए। इस क्रम में जो मृतक हैं उनकी पत्नी जिसका नाम संतोषी है और साथ में एक व्यक्ति जिसका नाम रवि है, उनको पकड़ा गया है। पूछताछ के दौरान उन्होंने बताया कि जो मृतक और पत्नी थे वो 2 साल से करीब नोएडा में रह रहे थे और नोएडा में रहकर ही काम करते थे। काम करने के दौरान रवि नामक इस व्यक्ति से पत्नी संपर्क में आई और उसके बाद वो दोनों साथ में बातचीत करने लगे।
13 तारीख को उन्होंने एक योजना बनाई जिसके तहत रवि अपना एक साथी उसको साथ में लेकर दिल्ली से यहाँ पर आया और यहाँ पे आकर।
बस्ती जिले में श्री राम मंदिर जमीन घोटाले को लेकर कांग्रेस ने भी मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस कमेटी के सैकड़ों कार्यकर्ता शास्त्री चौक पर इकट्ठा होकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते नजर आए। जिलाध्यक्ष अंकुर वर्मा के नेतृत्व में कार्यकर्ता जिलाधिकारी कार्यालय तक पहुंचे और डीएम को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। जिलाध्यक्ष अंकुर वर्मा ने बताया कि श्री राम मंदिर जमीन खरीद घोटाले की जांच उच्च न्यायालय के जजों से कराई जानी चाहिए। इस दौरान पूर्व कांग्रेस विधायक अंबिका सिंह सहित भारी संख्या में कार्यकर्ता मौजूद रहे।
देखिए, आप सभी जानते हैं किस तरीके से अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए जो चंदा पूरे देश के हिंदुस्तान के वासियों ने चंदा इकट्ठा करके ट्रस्ट को दिया, जिसकी देखरेख हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, हमारे प्रधानमंत्री योगी जी, मोदी जी दोनों लोग कर रहे थे। और उसके बाद इतना बड़ा घोटाला इसमें किया गया, जो ज़मीन 2 करोड़ की थी उसको 18 करोड़ में बेचा गया। ये 16 करोड़ रुपए का घोटाला इस राम के नाम पर किया गया। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
कानपुर में कमिश्नर असीम अरुण ने मासूम बच्चों से भीख मांगने वालों पर गैंगस्टर एक्ट लगवाने को कहा है। उन्होंने बताया कि ऐसे लोगों को चिन्हित कर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। मजदूर मासूम बच्चों से भीख मांगने का लंबा समय से व्यापार चल रहा है। और क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
जैसे जैसे कानपुर नगर में यातायात सिग्नल लाइटों को सख्ती के साथ लागू किया जा रहा है, हम लोगों ने देखा कि ऐसे बच्चे लाइट्स पर हैं जिनसे भीख मंगवाया जा रहा है। इसमें हमारे जुवेनाइल प्रोटेक्शन यूनिट जो क्राइम ब्रांच के तहत बनी है, उन्होंने कार्रवाई की और 4 ऐसे छोटे छोटे बच्चे 6 से 8 साल की उम्र के, उनको मुक्त कराया गया है। और हमने पाया कि उनको इस तरह के ठेकेदार या उनके माता पिता भिक्षावृत्ति में लगा रहे हैं। बच्चों को मुक्त करा करके और उनको सुरक्षित किया गया है। जो लोग इस काम को करा रहे थे वो वांछित किए गए हैं, उनको गिरफ्तार किया जाएगा और गिरफ्तारी के साथ ही उनके साथ ऊपर गैंगस्टर एक्ट भी लगाई जाएगी। इस चीज़ के ऊपर पूरी सख्ती की जाएगी भविष्य में और किसी भी बच्चे।
बुलंदशहर से एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक महिला का शव नहर में बहता जा रहा है और पुलिस खड़े होकर बस शव को देख रही है। ये वीडियो social media पर तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं सीओ अलका सिंह ने पुलिस से पूरे मामले में स्पष्टीकरण की मांग की है। बुलंदशहर जिले के खुर्जा जल निगम कार्यालय में आयोजित बोर्ड मीटिंग में जमकर हंगामा हुआ। नगरपालिका चेयरमैन पति रफीक ने जबरन सभासदों को अपने पक्ष में वोटिंग का दबाव बना रहे थे, जिसको लेकर हंगामा शुरू हो गया। सभासदों का आरोप है कि चेयरमैन के पक्ष में वोट न डालने पर उनके साथ अभद्रता की गई। इसके साथ ही जान से मारने की धमकी भी दी गई। साथ ही आक्रोशित सभासद कोतवाली पहुंचे और कार्रवाई की मांग की है। वहीं सभासदों की तरफ से लगाए गए सभी आरोपों को चेयरमैन ने झूठ बताया है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बाहर हम आए थे ना, अंदर हुई थी थोड़ी बदतमीजी की सचिन महावी ने। बाकी हम बाहर आए मीटिंग को ख़त्म कर कर तो बाहर आए ना, बाहर आने के बाद मेरे हस्बैंड कहने लगे चलो चलो, हम फिर बैठे। इतने में वो आए जाहिद मेंबर, उन्होंने कहा क्या कहते हैं, गाली बकने लगे मेरे हस्बैंड को। कासिम, सचिन महावी, अमीना बेगम, वो कहने लगी कपड़े फाड़ दूंगी मैं, और धमकी ने देने लगा। कासिम कहने लगा तू घर पर आ, तेरे घर पर तुझे गोली से मार दूंगा।
मैंने सबसे आग्रह किया था कि चूँकि बजट की बैठक है, बजट पास होगा तभी विकास कार्य भी होंगे, सभी के वेतन निकलेंगे, सारे काम होंगे। मेरे शालीनता से कहने के बावजूद भी बजट में जो है मैंने प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव रखने के बाद सचिन महावीर द्वारा जो इसका विरोध किया गया, मैंने कहा कि आप अपना विरोध दर्ज करा लो, लेकिन वो सभी का नाम लिखवा रहे थे। उस पर मैडम ने धारा 91 का प्रयोग करते हुए उनसे कहा कि आप शांत हो जाइए और आगे कार्रवाई करने दीजिए, लेकिन सचिन महावीर माने नहीं। इसके बाद फिर मैं लोगों से विरोध दर्ज कराता रहा। 20 सभासदों ने अपना विरोध दर्ज कराया कि बजट पास नहीं किया जाता। ऐसी स्थिति में मैंने बजट।
आगरा जिले में इंसाफ न मिलने से परेशान एक युवती ने एसएसपी कार्यालय के सामने आत्मदाह करने की कोशिश की, लेकिन वहां पर मौजूद पुलिसकर्मियों ने समय रहते युवती को बचा लिया। दरअसल पूरा मामला रकाबगंज थाना इलाके के ईदगाह कटघर की रहने वाली युवती से जुड़ा हुआ है। युवती का आरोप है कि पिछले 10 सालों से एक युवक उसे शादी का झांसा देकर उसके साथ शारीरिक शोषण कर रहा था, लेकिन जब युवती ने शादी का दबाव बनाया तो युवक ने शादी करने से मना कर दिया, जिसकी शिकायत युवती ने पुलिस थाने में की। इंसाफ के लिए युवती लगातार थाने के चक्कर काट रही है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही थी, जिससे तंग आकर उसने ये कदम उठाया। वहीं एसएसपी ने बताया कि युवती को आत्मदाह करने से बचा लिया गया है और मामले में उचित कार्रवाई करने के निर्देश दे दिए गए हैं।
वो एक लड़की आई थी शाहगंज थाना क्षेत्र से, वो अपनी शिकायत था। इनका प्रेम पसंद संबंध था है। पिछले 10 साल से इनका मौसी का देवर, मतलब मौसा का भाई है, उनके साथ संबंध था। उनका लगातार पिछले 10 साल से इनके साथ संबंध है। दोनों लोग प्यार करता, प्रेम करता, शादी करने की उन्होंने लालच दिया है। बाद में अभी शादी नहीं कर रहे और शादी ना करके उनका धमका रहा है, इस तरह की शिकायत है। उसके आधार पर आके हमको शादी कराई, इस तरह के उन्होंने अभी आत्महत्या करने का प्रयास किया है। पुलिस बाहर हम लोग सभी निगाह रखते हैं, कोई भी।
बस्ती के बड़ेबंद चौकी पर चोरों ने लूट की घटना को अंजाम दिया। 3 चोरों ने दुकान के अंदर घुसकर 3,50,000 की लूट कर मौके से फरार हो गए। बता दें कि दुकान के काउंटर पर बैठे युवक को 3 बदमाशों ने सर पर तमंचा सटाकर घटना को अंजाम दिया। वहीं पुलिस जगह जगह लगे सीसीटीवी फुटेज को खंगालने में जुटी है ताकि बदमाशों का जल्द से जल्द पता लगाया जा सके।
कल रात 10:30 बजे डिलीवरी प्राइवेट लिमिटेड के मैनेजर नीरज पांडे ने ये सूचना दी कि जब वो अपने वेयर हाउस पर थे तो रात्रि में करीब 10:15 बजे जब वो अपना दुकान बंद कर रहे थे तो 3 नवयुवक आए और उन्होंने तमंचा दिखा करके जो उनके पास कैश था उनके काउंटर पे उसको ले लिया और ले करके भाग गए। उनके इस तहरीर के आधार पर अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और इस संबंध में हमारी 4 टीमें।
कानपुर देहात जिले में सिकंदरा थाना क्षेत्र में चोरी करने गए चोरों पर स्थानीय लोगों ने हमला बोल दिया। चोरी करते समय कुछ लोगों ने एक चोर को पकड़ भी लिया और उसे खुद ही सजा दे डाली, जिसकी तस्वीरें social media पर वायरल हो रही हैं। ग्रामीणों ने उस चोर को रस्सी से बांधकर उसकी जमकर पिटाई कर दी। पीटने के बाद लोगों ने उसे पुलिस के हवाले करने के बजाय छोड़ दिया। जानकारी के मुताबिक ये चोर सिकंदरा कस्बे का रहने वाला है और नशे का आदी है। वहीं इस खबर पर इस वक्त हमारे साथ संवाददाता तस्लीम जुड़ चुके हैं। तस्लीम, मैं आपसे जानना चाहूंगी, जो तस्वीर वायरल हो रही है चोर की, ये कितने समय से चोरी की इस वारदातों को अंजाम दे रहा था? ठीक है, तो रस्सी से एक चोर को बंधक बनाकर उसकी जमकर पिटाई का मामला सामने आया है। कानपुर देहात का पीटने के बाद लोगों ने उसे पुलिस के हवाले करने के बजाय छोड़ दिया। तो वहीं तस्लीम से मैं एक बार फिर हमारे साथ जुड़ गए, मैं उनसे पूछना चाहूंगी, तस्लीम क्या है पूरा मामला? तस्लीम, आपको आवाज आ रही है?
तो मोबाइल लेके नंबर।
पूर्वी उत्तर प्रदेश समेत अन्य हिस्सों में लगातार हो रही बारिश का असर जनजीवन पर पूरी तरीके से दिखाई दे रहा है। आजमगढ़ में भारी जलभराव और सड़कों की खस्ता हालत लोगों को परेशान कर रही है। भारी बारिश के चलते सिधारी हाइडल स्थित ट्रांसफार्मर स्टोर रूम में व पूरे परिसर में पानी भरा हुआ है। परिसर में भारी जलभराव के चलते ट्रांसफार्मर के रखरखाव में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि जिले में खराब होने वाले ट्रांसफार्मर्स यहीं पर रखे जाते हैं और उनकी मरम्मत की जाती है, लेकिन अब जलभराव होने के चलते यहां काम करने वाले कर्मचारियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कर्मचारियों का कहना है कि इस समस्या को लेकर कई बार नगर पालिका में शिकायत की जा चुकी है, लेकिन सुनवाई नहीं हो रही है। विद्युत विभाग खंड प्रथम के अधिशासी अधिकारी अरविंद सिंह ने बताया कि ये क्षेत्र नगर पालिका के तहत आता है, लेकिन उनकी तरफ से ध्यान नहीं दिया जा रहा है।
अलीगढ़ में पुलिस ने एक केस दर्ज किया है और इस केस को लेकर पुलिस खुद सवालों के घेरे में खड़ी हो गई है। दरअसल थाना अकराबाद में ग्राम वीरपुर गोबरा में दबंगों के हौसले बुलंद दिखाई दे रहे हैं। दबंगों ने प्रधान के साथ मारपीट की और जब मारपीट के मामले में पीड़ित प्रधान से इस कार्रवाई की मांग की गई तो पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, उल्टा दबंगों के साथ साठगांठ करके झूठी एफआईआर ग्राम प्रधान और उसके स्वर्गीय पिता के खिलाफ दर्ज करा दी, जबकि ग्राम प्रधान के पिता की 15 साल पहले ही मौत हो चुकी है। पूरे मामले में ग्राम प्रधान हिंदूवादी नेताओं के साथ अधिकारियों के पास गुहार लगाने पहुंचे हैं।
थाना अकराबाद दीपपुर गोबरा का मामला है। उसमें वहां के ग्राम प्रधान जो हैं कालीचरण, उनके खिलाफ गांव के कुछ दबंग जो है वो लगातार साजिश करते आ रहे हैं। अभी बीच में उनके साथ मारपीट की थी, उनके साथ बदसलूकी इतनी हुई थी कि उनके मुंह में पेशाब कर दी। पुलिस ने विवेचना की, लेकिन आज तक उन आरोपियों की कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। इस घटना से उन लोगों के हौसले और बुलंद हो गए और पुलिस कार्रवाई न होने की वजह से उन लोगों ने अभी हाल ही में प्रधान जी के साथ मारपीट की लगातार, और उसके बाद।
बुलंदशहर के खुर्जा नगर कोतवाली क्षेत्र में महिला न्याय के लिए भटक रही है। पीड़िता का आरोप है कि कुछ दबंगों ने पीड़िता के घर में घुसकर छेड़छाड़ की। पीड़िता के घर में घुसकर की गई ये छेड़छाड़ व रेप की कोशिश है। वहीं बीच बचाव करने पर दबंगों ने परिजनों को भी पीटा। वहीं घटना के 6 दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस ने अब तक मामला दर्ज नहीं किया है। वहीं पीड़िता को लगातार आरोपी धमकियां भी दे रहे हैं।
सर, मैं 10 तारीख को मेरे घर पर बदतमीज़ी हुई। कुछ लड़के आए, एक दो लड़के आए मेरे घर पर, उन्होंने मेरे संग बदतमीज़ी करने की कोशिश की। मैं यहाँ पर कंप्लेंट भी लिखवाई। उन्होंने मेरे संग रेप करने की कोशिश की और मैं जब सास ससुर उन बीच बचाव में आए तो उन्हें मारा पीटा बहुत बुरी तरह। उनके मेरी सासू माँ के पैर टूटे हुए हैं, उनके पैरों पर लात मार के गए, उन्हें धक्का मुक्की करके।
मैनपुरी के थाना करहल पुलिस ने अवैध शराब के जखीरे को बरामद किया है। मुखबिर की सूचना पर गांव तेलियानी में अवैध देशी शराब, कच्ची शराब बरामद की गई। शराब सहित 2 लोगों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। इससे पहले भी एक सप्ताह के अंदर करहल पुलिस ने अवैध शराब का जखीरा बरामद किया था और अवैध शराब के कारोबारियों पर पुलिस का शिकंजा कसना जारी है।
कल शाम लगभग 6 बजे मुखबिर की सूचना पर करहल पुलिस ने गांव तिलियानी से शराब बनाते हुए दो अभियुक्तों को पकड़ा और 20 पेटी शराब और अन्य उपकरण भी। एक अभियुक्त भागने में सफल हो गया।
मैनपुरी के कुंवरपुर इलाके में किशोरी के साथ गांव के लोगों ने दुष्कर्म किया। दुष्कर्म के बाद किशोरी को छोड़कर आरोपी मौके से फरार हो गए। वहीं पीड़िता को इसकी तरीके से अस्पताल में भर्ती कराया गया। इसके बाद पीड़िता ने पुलिस को पूरी घटना के बारे में बताया। पीड़िता की शिकायत पर केस दर्ज करते हुए पुलिस ने आरोपी की तलाश शुरू कर दी है और पीड़िता का मेडिकल प्रशिक्षण भी करवाने के आदेश दे दिए गए हैं। आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की बात की जा रही है।
कल किसनी थाना क्षेत्र में एक सूचना प्राप्त हुई थी और कंप्लेंट जयपाल ने इस तरह की सूचना दी थी, तो उस कंटेक्स्ट में फिर तत्काल फोर्स थाने से गई थी, इंस्पेक्टर भी गए थे और चूँकि लड़की नाबालिग थी और उसके साथ बलात्कार का मामला प्रकाश में आया है। अभियुक्त कहीं न कहीं से जान पहचान के भी प्रतीत हो रहे हैं, लेकिन फिर भी इसकी विधिवत इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और मुकदमा 376 और साथ में पॉक्सो एक्ट का दर्ज कर लिया गया है। अभियुक्तों की तलाश जारी है, शीघ्र ही उनको अरेस्ट कर लिया जाए।
मेरी भतीजी करीब 2 घंटे से लमसम 1.5 घंटे 2 घंटे से गायब थी। ये पड़ोस की जो भतीजी लगती है वो भी पड़ोस में रजनी नाम की लड़की थी, वो लेके गई लैट्रिन के बहाने। वहाँ पे जब मैंने ढूंढा डकोरी की तो डब्बा कहीं पड़ा, तो मैंने फिर का किसने भी चेक किया, कटरा भी चेक किया, ये नहीं मिली। फिर घर पे जब देखा तो खेत में लड़की बेहोश।
राम मंदिर ट्रस्ट घोटाले का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। जमीन घोटाले पर कांग्रेसियों ने प्रदर्शन किया। जमीन घोटाले पर महानगर अध्यक्ष कांग्रेस के नेतृत्व में प्रदर्शन किया गया। लखनऊ कलेक्ट्रेट को ज्ञापन देने जा रहे कांग्रेसियों ने पुलिस ने उन्हें रोक लिया। कांग्रेस कार्यकर्ता सड़कों पर प्रदेश सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे। प्रदर्शन करते वक्त कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
देखिए, आप सबको मालूम है कि एक अनपढ़ आदमी भी ये जानता है कि 2 करोड़ की जमीन खरीदी गई और 5 मिनट में वो 18 करोड़ की कैसे हो गई। हम लोग इसी मांग को लेकर हम लोग आज डीएम कार्यालय जा रहे हैं। हम लोग घेराव करने, उनसे कहने कि इसकी न्यायिक जांच हो, कि पता लगे कि आखिर 2 करोड़ की चीज 5 मिनट में 18 करोड़ की कैसे हो गई। ये लूट है, ये आम आदमी की जेब पर लूट है, जिन्होंने अपनी जेब काट कर चंदा दिया था राम मंदिर पे। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा विषय है और इस विषय को लेकर हम लोग आगे तक इस पे हम लोग संघर्ष करेंगे। कांग्रेस पार्टी आम आदमी के लिए सड़कों पे हमेशा से थी, हमेशा से रहे।
जी आपको बता दें, राम मंदिर ट्रस्ट की जमीन के घोटाले को लेकर कांग्रेस पार्टी जो है वो धरना प्रदर्शन कर रही है। आज जो है वो ज्ञापन देने के लिए डीएम कार्यालय जा रही थी, मगर उन्हें बीच ही में पुलिस के द्वारा जो है रोक लिया गया है। काफी भीड़ में यहाँ पे कार्यकर्ता जो है वो मौजूद है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफी नेतागण भी मौजूद हैं और जो कार्यकर्ता हैं वो मांगे कर रहे हैं कि जो घोटाला हुआ है उसे जो है विज्ञापन द्वारा डीएम को पेश किया जाए और उसकी जांच हो। आप देख सकते हैं यहाँ पे भारी बल से जो है पुलिस भी तैनात है और ब्रिकेटिंग लगा के इन्हें रोक लिया गया है। अब देखने वाली बात ये होगी कि कब इनका विज्ञापन क्या डीएम साहब के पास पहुंचता है और क्या निर्णय निकल के आता है।
उत्तर प्रदेश की खास खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और देखते रहिए prime tv.